हेलो फ्रेंड्स, मैं anand choudhary आज आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जिसको मतलब आप देख देखोगे तो आपके मतलब बहुत ही खुश हो जाओगे कि यार Hybrid वैरायटी जो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको पता है टॉपिक है और इसके अंदर जो काफ़ी डाउट्स होते हैं, तो आज अपन इसको इस तरह से पढ़ेंगे कि कोई Agriculture का बंदा नहीं भी हो तो वो भी Hybrid वैरायटी बनाना सीख जाए। तो ठीक है, आज अपन स्टार्ट कर रहे हैं Hybrid वैरायटी, तो अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, Hybrid वैरायटी क्या होती है कि hybrid variety the first generation होती है, एफ वन होती है, आपको सबको पता है, ठीक है। From the cross between the two pure line या inbred लाइन या ओपन पोलिनेटेड वेराइटीज या क्लोन या अदर पोलिनेशंस, बस होना क्या चाहिए, जेनेटिकली डिसिमिलर होनी चाहिए। वो जो है जेनेटिकली डिसिमिलर दो, अगर कोई प्योर लाइन भी हो सकती है, inbred लाइन भी हो सकती है, ओपन पोलिनेटेड वेराइटी भी हो सकती है, क्लोन भी हो सकता है, पॉपुलेशन जो बस जेनेटिकली डिसिमिलर होने चाहिए, उनका क्रॉस करवाने पर जो उसकी फर्स्ट जनरेशन एफ वन आएगी उसी को hybrid बोलते हैं, ठीक है। अब inbred आया इसके अंदर लाइन की, inbred क्या होती है, inbred होती है nearly homozygous line obtained from the through the continuous inbreeding. Continuous inbreeding के द्वारा जो अपन को होमोजाइगस लाइन जो अपन को मिल रही है वो होती है inbred लाइन। आज अपन इसको पूरा सिस्टमेटिक ढंग से देखेंगे, उससे पहले जो बेसिक टर्म्स आती है वो देख लेते हैं क्या होता है। single cross क्या होता है कि दो, दो जो लाइन होती है, चाहे दो inbred लाइन्स, उसका जो क्रॉस होता है उसको बोलते हैं single cross. ये तो सिंपल है, ए इंटू बी का क्रॉस हो गया तो ये single cross हो गया। double cross क्या होता है कि या तो आप बोल दो कि दो single cross का क्रॉस, दो single cross का क्रॉस, या बोल दो आपकी दो एफ वन का क्रॉस, ठीक है। जो भी बोलो पर आपको पता होना चाहिए कि double cross क्या मतलब। जैसे ए इंटू बी है, इसका एक और जो है single cross के साथ अगर क्रॉस करवाएंगे बी इंटू सी के साथ में, ये पहले से, ये पहले से हो रखा है, ये पहले से हो रखा है, दो single cross का क्रॉस अगर कराएंगे तो वो होगा double cross, ठीक है। अब three way cross क्या होता है? Three way cross होता है कि एक cross between the single cross, एक तो single cross होगा और एक inbred होगा, तो इसको बोलते हैं three way cross, ठीक है। एक Top cross होता है, Top cross होता है when the cross inbred का क्रॉस होता है एक ओपन पोलिनेटेड वेराइटी के साथ में, जो अपन अभी general combining ability में यूज में लेंगे, ठीक है। एक inbred का क्रॉस होता है ओपन पोलिनेटेड वेराइटी के साथ में, जो क्रॉस होता है उसको बोलते हैं Top cross. और Test cross क्या होता है कि जेनेटिक्स के अंदर देखें तो होता है कि एफ वन hybrid का जो होमोजाइगस रिसेसिव स्ट्रेन है, जैसे अपन देख लीजिए कि ये ए है, ठीक है, और ये मान लीजिए बी है, ठीक है। अब समझ लो ये आ गया, ठीक है, तो इसका इस रिसेसिव के साथ में जो क्रॉस होगा उसको बोलते हैं ये Test cross जेनेटिक्स के अंदर, ठीक है। जबकि अगर ब्रीडिंग के अंदर बात करें तो ब्रीडिंग के अंदर Test cross का मतलब क्या होता है, plant breeding the cross between the plant या लाइन उसके साथ भी किसका टेस्टर के साथ में होता है। टेस्टर क्या हो सकता है, inbred भी हो सकती है, hybrid सिंथेटिक वेराइटी भी हो सकती है, ओपन पोलिनेटेड भी हो सकती है। तो इसको Test cross बोलते हैं, ठीक है। वापस फटाफट बता देता हूँ क्या था ये, क्योंकि इसमें डाउट होता है लोगों को। single cross होता है दो लाइंस का, चाहे दो inbred लाइन हो चाहे कुछ भी हो। double cross होता है दो single cross का क्रॉस, दो single cross का या दो एफ वन का क्रॉस, ठीक है। three way cross होता है कि अपन जो है कि एक तो अपन को single cross होना चाहिए, एक inbred होनी चाहिए। Top cross होता है inbred का एक ओपन पोलिनेटेड वेराइटी के साथ में क्रॉस। Test cross होता है एफ वन का होमोजाइगस रिसेसिव स्ट्रेन्स के साथ में जो क्रॉस होता है, ठीक है। और वैसे तो अपन देख रहे थे टेस्टर के साथ में इसमें प्लांट ब्रीडिंग में देख लेते। तो अब अपन सीखेंगे hybrid वेराइटी बनाना, ध्यान से देखना क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले अपने पास में ये सोर्स जो पॉपुलेशन है अपने पास में, ये सोर्स का है अपने पास में, ठीक है। अब इसमें से मेरे को hybrid बनानी है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि इसमें से जो मेरे को अच्छे अच्छे प्लांट लगेंगे उसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। उसको सेलेक्ट करके अपन तैयार करेंगे inbred लाइन, ठीक है। अब inbred लाइन कैसे तैयार होगी, सबसे पहले स्टेप आता है production of the inbred line, क्योंकि inbred लाइन बनानी है अपन को। तो inbred लाइन क्या होती है कि open pollination plant diverse source से अपन सेलेक्ट कर रहे हैं, द कंटिन्यूअस इनब्रीडिंग, उसमें सेल्फिंग करानी है अपन को कंटिन्यू। सेल्फिंग कैसे हो सकती है, सेल्फिंग अलग अलग टाइप से वो अपन बाद में देखेंगे कि जैसे ये सिट्टा है इसके अंदर सेल्फिंग करानी है तो इसको मैंने कवर कर दिया, तो अब इसके पोलन इसी पे ही जाएंगे, बाहर तो जा नहीं सकते, तो ऐसे कंटिन्यूस सेल्फिंग कराएंगे अपन। जैसे ये प्लांट है इसमें मैंने सेल्फिंग कराई, इससे जो सीड है हो उसकी सीड ये ध्यान रख लेना, उसके सीड मतलब वीक वीक होंगे, धीरे धीरे वीक होंगे, जो उसका विगर है वो धीरे धीरे वीक होगा, ठीक है। ये सीड को मैंने, जैसे मेरे पास ये सीड आ गए, ठीक है। अब मैंने इसको, अब मैं ये मैंने इसकी एक लाइन लगा दी, ठीक है। वापस मैंने जो है इसके सीड आ गए मेरे पास में, वापस मैंने इसकी एक लाइन लगा दी, तो कंटिन्यू अपन छः या सात जनरेशन सेल्फ पोलिनेशन करेंगे, उसके द्वारा अपन को जो है इनब्रीड्स लाइन जो मिल जाएगी। अब ये इनब्रीड्स लाइन आपको मिल गई, ठीक है। बहुत सारी inbred लाइन अपने पास में आ गई है। अब अपने पास में क्या है कि दूसरा स्टेप क्या है कि evolution of the inbred line. अब इसमें से अपनों को best best inbred line select करनी है, तो क्या सिस्टम करें कि अपन सेलेक्ट कर ले। तो पहला होता है कि फिनोटिपिकली इवोल्यूशंस। फिनोटिपिकली इवोल्यूशंस क्या होता है कि आंखों से देख के बताना है कि भाई ये इनब्रीड्स हैं, तो इसमें से कौन सी अच्छी लग रही है कौन सी। एक तो फिनोटिपिकली अपने देख लिया कि यार ये inbred अच्छी नहीं है तो इसको अपने हटा दिया, ठीक है। दूसरा होता है top cross for the GCA, general combining ability. इसके अंदर बहुत डाउट होता है, ये कुछ भी नहीं आज एक्सप्लेन कर देते हैं इसको क्या है GCA. GCA होता है फ्रेंड्स की जैसे अपने पास में inbred आ गई बहुत सारी, उसका एक ओपन पोलिनेटेड वेराइटी अपन लेंगे, ओपन पोलिनेटेड वेराइटी के साथ में उसका क्रॉस करवाएंगे GCA का। इसके अंदर inbred जो होती है, inbred का ओपन पोलिनेटेड वेराइटी के साथ में क्रॉस करवाएंगे, Top cross जिसको बोलते हैं। उसके अंदर से जो अपन को जो लाइन मिलेगी, ठीक है, जिसके अंदर से अपन को जो जो एवरेज यील्ड होती है उससे एवरेज यील्ड और उससे ज़्यादा वाली को सेलेक्ट कर देंगे, और जो कम वाली है उसकी combining ability देखेंगे कि यार इसका कॉम्बिनेशन कैसा है, क्या एक क्रॉस कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। तो क्या होता है कि inbred लाइन होती है ना, inbred लाइन का अपन ओपन पोलिनेटेड वैरायटी जिसको बोलते हैं वाइड जेनेटिक बेस, जिसको बोलते हैं broad genetic base, open pollinated आपको पता है, उसके साथ में इसका क्रॉस होता है, उससे चेक होती है general combining ability, जिसको Top cross से टेस्ट करते हैं, ठीक है। general combining ability क्या होती है कि जो बहुत सारी inbred लाइन है, अपन ने इसका क्रॉस करवाया एक जो ब्रॉड जेनेटिक बेस है ओपन पोलिनेटेड वेराइटी से, इसके अंदर ये ध्यान रखना है कि इसके अंदर जो मेल पेरेंट है उसका अपन को जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन पता नहीं है, अननाउन है मेल पेरेंट, क्योंकि ओपन पोलिनेटेड है तो सीधी बात है अननाउन ही है। इसका अपन ने क्रॉस करवाया है इसके साथ में, इसके साथ में जो एवरेज यील्ड है या फिर वो जो बिल्कुल इन्फीरियर है उसको तो हटा देना है, और जो एवरेज यील्ड दे रही है या इस अच्छी दे रही है तो उसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इससे जो है इसमें क्या लिखा हुआ है, selected among the inbred based on the phenotypic evaluations, ये अपन ने देख लिया था वेरी पुअर को फिनोटिपिकली अपने पास में देख लिया था अपन ने। फिर क्या है, inbreed test for the GCA on the basis of the top cross test. मैंने क्या बताया था कि inbred का ओपन पोलिनेटेड के साथ कराएँगे उसको बोलते हैं Top cross. इसमें क्या लिखा हुआ है, about the fifty percent of the inbred rejected, इसके अंदर 50% जो है अपने inbred रिजेक्ट कर देंगे on the basis of the performance of the their top cross progeny. उसके अंदर जो Top cross प्रोजेनी है उसके बेस पर अपन 50% जो है inbred लाइन जो है अपन उसको रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब आता है कि अपन ने पास में आ गई कि अपने 50% रिजेक्ट कर दिया, 50% बची है, separated replicated trial using the top cross progeny. अब अपन क्या करेंगे, अपन को और, और inbred लाइन कम करनी है क्योंकि अपन को तो बहुत ही बेस्ट चाहिए। तो अब आएगा specific combining ability, ठीक है, single cross टेस्ट। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, इसके अंदर जो होता है कि एक तो होता है नैरो जेनेटिक बेस, ठीक है, उसके अंदर ब्रॉड जेनेटिक बेस था। इसके अंदर क्या करना है कि मान ले एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, ठीक है, अपने पास में ए बी और सी है, ठीक है, तीन inbred लाइन है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ अभी क्योंकि इतने सारे तो अभी अपना बोर्ड भी नहीं है इतना बड़ा। तो अब क्या करेंगे, जो specific combining ability ए का क्रॉस कराऊंगा मैं बी के साथ में, ठीक है, और ए का क्रॉस कराऊंगा मैं सी के साथ में, ठीक है, फिर बी का कराऊंगा ए के साथ में, और फिर बी का कराऊंगा सी के साथ में, फिर सी का कराऊंगा बी के साथ में, इसका कराऊंगा इसके साथ में। तो इसके आपस में अब आप बोलोगे कि ए बी सी, ए का बी के साथ करा दिए, बी का सी के साथ करा दिए, अगर बी का पहले ए के साथ कराया हुआ तो वापस क्यों करा रहा हूं मैं? तो सिस्टम ये है कि ए इंटू बी और बी इंटू ए में डिफरेंस है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें मेल और इसमें फीमेल और मेल, तो इसका ओनली इसके अंदर न्यूक्लियस आ रहा है जबकि साइटोप्लाज्म इसी का है, इसके अंदर साइटोप्लाज्म इसका है और न्यूक्लियस इसका आ रहा है। तो इसमें भी फर्क बहुत पड़ता है कि मेल पेरेंट कौन है, फीमेल पेरेंट कौन है। तो अपन रेसिप्रोकल क्रॉस करवाना चाह रहे हैं या नहीं चाह रहे हैं, तो इसके लिए जो अपन क्या है ये देख लेते हैं, अपन करते हैं specific combining ability. इसके अंदर क्या होगा फ्रेंड्स, जैसे मैंने ए बी सी इसको, इसको all possible combinations of a test, इसको बोलते हैं अपन कि ऑल जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस टेस्ट है वो करो, इसका इसके साथ में करा दिया, इसका इसके साथ में, इसका इसके साथ में करा, इसका इसके साथ, तो जो बेस्ट लगेगा अपन को कि यार इसका और इसका क्रॉस बहुत ही बेस्ट हो रहा है और इसके क्रॉस से मेरे को जो डिजायरेबल करेक्टर चाहिए, जो मेरा डिजायरेबल गोल था ब्रीडिंग का, जो यील्ड वगैरह हो सकता है, ऑयल कंटेंट हो सकता है, वो मेरे को इसमें जो मिल रहा है वो अपन सेलेक्ट करेंगे, ठीक है।
अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि द रिमेनिंग इनब्रीड्स जो अपने पास बची थी पचास percent subjected single cross test for the specific combining ability, ठीक है। Inbreds from the different source of the population are evaluated separately for the economy, ठीक है। And the few outstanding inbreds of the each of the source populations are the pulled cross and the all possible combinations, जैसे मैंने बताया था ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशंस कैसे हो सकते हैं। Outstanding single cross are use for the estimations of the performance of the double crosses, ठीक है। अब जो अपने पास में जो फाइनल आउटस्टैंडिंग बचेंगी ना लाइन, वो अपने पास में hybrid के लिए तैयार होगी कि ये लो भाई, ये जो है ए का अगर मैं कराऊं कि जी के साथ में क्रॉस तो सबसे बेस्ट हो रहा है, या हो सकता है जी का अगर बी के साथ में हो रहा है, जो भी अपने पास में क्रॉस करवाएंगे ऑल पॉसिबल, उससे पता चलेगा कि ये जो है सबसे हाईएस्ट है। ये अपने रफली देखा था, अब अपन इसको डिटेल में देख लेते हैं, ठीक है। अब ये क्या लिखा हुआ है कि development of the inbred lines, इसमें क्या लिखा हुआ है कि isolation of inbred lines, inbred lines के अपन जो है कैसे inbred लाइन्स मतलब अपने inbred लाइन कैसे प्राप्त करेंगे। तो पहला क्या है कि आइसोलेशन ऑफ इनब्रीड थोड़ा इनब्रीडिंग करेंगे अपन, ठीक है, सेल्फ पोलिनेशन जैसे मैंने बोला था, तो ओपन पोलिनेशन वेराइटी तो सेल्फिंग कराएंगे अपन कंटिन्यू, तो सेल्फिंग से होगा, ठीक है। दूसरा क्या बोल रहा है कि development of inbred from the haploid plant, अपन क्या कर रहे हैं कि इसमें तो छः से सात साल लग रहे हैं, पर हैप्लोइड प्लांट से अपन बहुत ही कम टाइम में एक या दो साल के अंदर अपन जो है इसके अंदर इनब्रीड्स बना सकते हैं। कैसे? अब आप सोचिए कि हैप्लोइड प्लांट से, जैसे इसका जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन है, आपने समझ लीजिए ए या बी है, ठीक है। अब इसके जो इसके जो पोलन बनेंगे, ठीक है, या फिर इसका जो एंथर बनेगा उसके अंदर आपको पता है ए के भी होंगे बी के भी होंगे, ठीक है, तो मतलब एक का ही होगा, ठीक है। तो अपन इसका हैप्लोइड का अगर कर लेंगे, अगर मान लो अपने हैप्लोइड का ही अगर अपन ने कर लिया, आइसोलेशन कर लिया इसका, फिर इसको कोल्चिसिन के ट्रीटमेंट से कर दिया, तो अपने पास में तो सीधा आ गया ना होमोजाइगस कंडीशन, अपने पास तो इनब्रीडिंग की इनब्रीड लाइन ऑटोमेटिक बन गई, ठीक है। अब अब कोल्चिसिन से ट्रीटमेंट करने पे क्या होता है फ्रेंड्स कि अब बोलते हैं क्रोमोसोम डबल हो जाते हैं, ठीक है, अपने पास में एक क्रोमोसोम है समझ लो ये, तो अब इसकी कोल्चिसिन से ट्रीटमेंट कराया तो अपने पास में दो क्रोमोसोम हो जाएंगे। क्यों होता है क्रोमोसोम कोल्चिसिन कैसे काम करता है कि जो सेल डिवीजन के दौरान जो स्पिंडल फाइबर्स बनते हैं उसको ये रोक देता है। तो स्पिंडल फाइबर्स आपको पता है कि ऐसे खींचते हैं क्रोमोसोम को, ये क्रोमोसोम है, ये इधर क्रोमोसोम है, इसको ऐसे खींचते हैं तो ये ये नहीं रहेंगे ना तो दोनों एक जगह रह जाते हैं, और क्या होता है कि अपने पास में जो है डबल क्रोमोसोम हो जाते हैं, ठीक है। तो एक इसके द्वारा भी अपन ले सकते हैं जो अपन तैयार कर सकते हैं। फिर एक होता है कि एंथर कल्चर, जो आपने पढ़ा होगा कि उसमें बायोटेक्नोलॉजी में सीधा एंथर का कल्चर कर दिया अपने लैब के अंदर, उसके अंदर भी इनब्रीड्स अपन फटाफट तैयार कर सकते हैं। तो तीन मेथड पढ़ लिए इनब्रीड्स कैसे तैयार होती है। अब क्या है कि इवोल्यूशन, इवोल्यूशन अपन ने देख लिया था कि पहले फिनोटिपिकली, फिनोटिपिकली अपने कैसे किया था, फिर अपन ने जो है Top cross किया था, inbreds remaining after the phenotypic evolution crosses the test cross the wide genetic base, open pollinated भी हो सकती है, सिंथेटिक भी हो सकती है, double cross भी हो सकती है, बस वाइड जेनेटिक बेस होना चाहिए। और उसका जो मेल पेरेंट है वो अपन को पता नहीं होता कि क्या हो रहा है, इसमें पचास परसेंट एलिमिनेट कर दिया। फिर अपन ने specific combining ability चेक की थी, inbreds remaining the after the top cross test are generally cross in the diallel manner, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर एक फॉर्मूला भी है जो आपको बता देते हैं।
In the di allele system mating of the each inbred course cross with the every other inbreds produce, ये देखिए फॉर्मूला है एन एन माइनस वन। अब मेरे पास में समझ लो अगर मेरे पास में तीन क्रॉस है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तीन है तो इसको फॉर्मूले में रखेंगे तीन, ठीक है, तीन माइनस एक, ठीक है। अब ये बच जाएंगे दो और तीन और तीन छः, तो ये छः क्रॉस होंगे। अब आप बोलोगे छः कैसे होंगे, ए बी सी, ए का एक के साथ में एक दो, फिर इसका इसके साथ में तीन चार, इसका इसमें पाँच, इसका इसमें छः, हो गया ना छः। तो अगर अपन रेसिप्रोकल करा रहे हैं तो छः, ठीक है। अगर अपन चाहते हैं कि रेसिप्रोकल नहीं, अपन तो एक साइड में कराना चाह रहे हैं, तो क्या होता है एन एन माइनस वन और डिवाइड टू, इसको टू से कर देंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अब थ्री कैसे आएगा कि अपन रेसिप्रोकल क्रॉस अगर नहीं करवा रहे तो ए का बी के साथ में हो जाएगा, बी का सी के साथ में हो जाएगा। अब इसका इसके साथ में होगा तो एक दो और ये तीन, बस यही होंगे, ठीक है। तो ऐसे जो है अपन अगर रेसिप्रोकल करवाना चाह रहे हैं नहीं करवाए, ये दो फॉर्मूले है, तो रेसिप्रोकल भी करा सकते हैं कि अगर फीमेल फीमेल को चेंज करना है या नहीं करना है, और आउटस्टैंडिंग जो क्रॉस है उसको अपन देख लेंगे। अर्ली टेस्टिंग क्या होती है कि मैंने कहा था कि अपन जो है इनब्रीड्स, इसके अंदर टर्म आएगी आपके बीडी सिंह पढ़ोगे तो, तो इसके अंदर क्या होता है, मैंने आपको बोला था कि यार अपन को इनब्रीड्स तैयार करनी है तो अपन जो है ये पहले भी कर सकते हैं test. GC of inbred can be effectively test in the early stage during the inbreeding program is known as early testing. समझ लो मैंने कहा था इनब्रीडिंग कंटिन्यूसली सेल्फिंग करा रहे हैं, अब आपका दिमाग खराब हो गया यार इसमें पता तो चल नहीं रहा कौन सी क्या है, तो आपने क्या किया कि मेरे पास में इनब्रीडिंग में सेल्फिंग करा रहा था, मेरे पास में ये ये सीड आ गई, एक प्लांट की सीड आ गई, ठीक है। अब इसको मैं ग्रो कर रहा था तो इसका मैंने क्या किया, थोड़े से सीड लेके मैंने इसका क्रॉस करवा दिया, मैं सबका धीरे धीरे क्रॉस करवा दिया मैंने वाइट जेनेटिक ओपन पोलिनेटेड के साथ में, तो मेरे को पता चल गया यार ये तो बढ़िया है यार, ये फर्जी है तो इसको हटा दो। तो ऐसा मत सोचना कि यार सब सब सीड बचे हुए होते हैं अपने पास में, समझ लो दस किलो सीड है तो एक किलो सीड लगा के मैंने क्रॉस करके देख लिया तो पता चल गया हाँ यार ये जो सीड है बहुत बढ़िया है, इसको अपन वापस वापस जो है इन ब्रीडिंग इसकी करते हैं अपन, तो ये एक नौ किलो सीड बचा है अपने पास में, ठीक है। आप ऐसे मत सोचना यार सीड तो खत्म हो गया, तो ऐसे करके अपन अर्ली टेस्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। एक रिवर्स ब्रीडिंग क्या होती है आपको पता होता है कि ये होती है कि अब आप सोच लो कि inbred लाइन होती है, ये inbred लाइन है, इसका क्रॉस करवाने पर hybrid होगा, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि hybrid से जो है inbred लाइन वापस अपन को जो ऐसी जो है कैसा प्रोग्राम कि जिसके अंदर अपन जो hybrid से inbred निकलवा ले, तो ये stretch isolate the two parental inbreds and outstanding heterozygous hybrid has propose the, ठीक है। ये बोल रहा है कि जैसे कोई अपने पास आउटस्टैंडिंग hybrid है तो उसके द्वारा अपन जो है वापस इनब्रीड्स उसकी निकाल दे कि पेरेंट्स, उसके पेरेंट्स निकाल ले, तो उसको बोलते हैं रिवर्स ब्रीडिंग। एक बार वापस मैं hybrid बता देता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्विक बता देता हूँ फटाफट वापस, मेरे को तो, अब मेरे को पूरा बिलीव है कि आपको सुनना आ गया होगा, ठीक है। सबसे पहले अपने पास में इनब्रीड तैयार करनी है। इनब्रीड कैसे तैयार करेंगे कि अपन जो अपने पास में प्लांट है उसकी कंटिन्यूसली सेल्फिंग करवानी है अपन को। कंटिन्यूसली सेल्फिंग कराएंगे ना तो एक चीज़ होती है कि द, मैंने इसमें इंक्लूड किया या नहीं किया, एक मिनट देखता हूँ।
एक मिनट, इसका मतलब अपने इनब्रीडिंग क्यों करवा रहे हैं? इनब्रीडिंग इसलिए करवा रहे हैं कि अपने पास में कोई हेट्रोजाइगस कंडीशन में नहीं हो, क्योंकि इसमें होगा तो पता कैसे चलेगा कि इसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या है। इनब्रीडिंग का जो मेजर ऑब्जेक्टिव मेजर पर्पज पर्पज होता है वो ये होता है कि अपन जो है वो फिक्स हो जाए ये जीनोटाइप वगैरह और होमोजाइगस कंडीशन में ये अपने पास में आ जाए, ठीक है। तो अपने ने इनब्रीडिंग करवा ली, इनब्रीडिंग करवाते टाइम अपन टेस्ट कर रहे हैं, अगर जो GCA अपन ने देखा था जनरल कंबाइनिंग का, उसको बोलते हैं अर्ली टेस्टिंग, वो करा भी सकते हो नहीं भी करा सकते, आप आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। अपने पास में इनब्रीड आ गई, इनब्रीड आ गई, इनब्रीड का सबसे पहले अपन ने उसकी general combining ability टेस्ट की, यार ये कॉम्बिनेशन बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है। उसके लिए अपन ने ब्रॉड जेनेटिक बेस होता है ओपन पोलिनेटेड, उसके साथ में क्रॉस करवाया, एवरेज यील्ड या उससे बेटर दे रही तो उसको अपन ने सेलेक्ट कर दिया, पचास परसेंट को रिजेक्ट कर दिया। उसके बाद में अपन ने specific combining ability चेक की उसकी कि उसमें specific combining ability है या नहीं है। उसके लिए अपना ऑल पॉसिबल क्रॉस करवाए, ए का बी के साथ, बी का सी के साथ, डी का सी, ऐसे जितने भी पॉसिबल क्रॉस हो सकते हैं वो अपना फॉर्मूले से पता कर लिया कि कितने पॉसिबल क्रॉस जो है वो हो सकते हैं। तो इस फॉर्मूले से अपन ने देख लिया कि कितने पॉसिबल क्रॉस हो सकते हैं। उसके बाद में जो सुपीरियर अपने पास में जो आया, जो भाई ये इसका इसके साथ में क्रॉस करवाएंगे, उसको एज अ hybrid रिलीज अपन कर देंगे। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि hybrid महंगे क्यों होते हैं? एक्चुअल में क्या होता है कि अब आप खुद सोचो कि अपन सेल्फिंग करवाएंगे, ठीक है, कंटिन्यूसली, तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन होगा, तो इसके अंदर जो इसकी क्वालिटी होगी, इसके अंदर ये बताओ पोलन कैसे प्रोड्यूस करेगा ये, बिल्कुल मतलब बिल्कुल ए, ए, ऐसे बोल बिल्कुल विगर इसका बहुत भी ख़राब होगा, क्योंकि आपको पता है इनब्रीडिंग से इसका ख़राब हो जाता है। भले ही इसका क्रॉस करवाने के बाद इसका सीड बहुत हाईएस्ट होगा हिस्ट्रोसिस ब्रीडिंग के द्वारा, पर इसकी भी परफॉर्मेंस पुअर होगी, इसकी भी परफॉर्मेंस पुअर होगी। मतलब ये सोच लो कि पचास पचास किलो अगर सीड अपन लगा रहे हैं तो बहुत ही कम सीड अपन पास में मिलता है। आगे इसको जैसे ही लगाएंगे वो तो अपने पास में परफॉर्मेंस अच्छी आनी है, पर इसलिए इसकी सीड बहुत महंगे पड़ते हैं, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया तो यार इतनी मेहनत कर रहे हैं तो एक बार ना लाइक करके दूसरों को भेज देना, क्योंकि अगर आपने इसको फ्रेंड को नहीं भेजा तो अब तो क्या होगा, आपको पाप लगेगा और तो कुछ नहीं है। तो thank you friends, I think आपको समझ में आ गया होगा। Have a nice day.